Journey in the next seven years.
बच्चे देश का भविष्य होते हैं। अगर बच्चों का बचपन स्वस्थ होता है तो वो मजबूत और सक्षम नागरिक बनने में मददगार साबित होता है। इसके लिए जरूरी है स्वस्थ और संतुलित पोषण। 25 अगस्त 2019 को मन की बात कार्यक्रम में पीएम मोदी ने उस पोषण कार्यक्रम के बारे में बात की थी जिसका उद्देश्य भारत के भविष्य को तैयार करना है।
संतुलित और पोषक भोजन हम सभी के लिए जरूरी है, विशेष रूप से महिलाओं और नवजात शिशुओं के लिए, क्योंकि यही हमारे समाज के भविष्य की नींव है। पोषण अभियान के अंतर्गत पूरे देश भर में आधुनिक वैज्ञानिक तरीकों से पोषण को जन आंदोलन बनाया जा रहा है। लोग नए और दिलचस्प तरीकों से कुपोषण से लड़ाई लड़ रहे हैं। कभी मेरे ध्यान में एक बात लाई गई थी, नासिक के अंदर मुट्ठी भर धान्य एक बड़ा आंदोलन हो गया है। इसमें फसल कटाई के दिनों में आंगनवाड़ी सेविकाएं लोगों से एक मुट्ठी अनाज इकट्ठा करती हैं। इस अनाज का उपयोग बच्चों और महिलाओं के लिए गर्म भोजन बनाने में किया जाता है।
केंद्र।